देज बिदेज की सभी खबरे जानने के लिए हमारे चैनल को सस्क्राइब करें बेल आइकन दमाने पिल्पी भी ना भुलें क्योंकि हर खबर पर हमारी पहली नजर नमस्कार कॉबेट बुलेटिन न्यूज में आपका स्वागत है में हिना इकबाल खान चलिए बात करते हैं आज की खास खबरों की खबर हल्दवानी से है हल्दवानी में भारतिय जनता पार्टी के स्टार प्रचारक भारतियता पार्टी के प्रत्याशी डॉक्टर जोगिंदर पाल रौतेला के समर्थन में हर्याना के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खटर हलदवानी पहुचे जहाँ उनका महिला मोर्चा के द्वारा स्वागत किया गया और पंजाबी महसभा द्वारा उनको पंजाबी पगड़ी पहना कर उनका सम्मान किया गया वहीं जनसभा को संबोधित करते हुए मनोहर लाल खट्टर कॉंग्रेस पर जमकर बरसे उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार के अंदर हजारों साल तक कॉंग्रेस ने राज किया और दस सालों तक भारत ने ऐसा प्रधानमंत्री को जेला जो एक रिमोट कंट्रोल पर चलता था जनता पार्टी के प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपाई की एहम भूमिका सहयोग रहा और विशेश पैकेज भी उत्तराखंट को दिया क्योंकि उत्तराखंट देवों की भूमी है भारतिय जनता पार्टी केंद्र में आने के बाद देश का चहमों की विकास हुआ नरेंद्र मोधी ने पूरे भारत के अंदर सडकों से लेकर स्वास्थ्य शिक्षा में पहल कर सबको ठीक कराया आज हमारा भारत विश्व में जाना जाता है इससे पूर्व कभी कोई भारत के प्रधानमंत्री की पहचान नहीं थी और भारतिय जनता पार्टी की सरकार जो बादे करती है उसको निभाती हुई आई है वही आज मनुहर लाल खटर ने चुनावी यात्रा की भी शुरुआत क आप देख रहे हैं हलदवानी से संबाददाता समी आलम की रिपोर्ट फिलहाल खबरों में इतना ही ऐसी ही छोटी बड़ी देश विदेश की खबरें जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें शेर करें बेल आईकन दबाना बिलकुल भी न भूले क्योंकि हर का सीधा प्रसानुब किया गया है और एक जो गीत है जो लॉंच किया गया है जो हमारा थीम गीत रहेगा उत्राखंड में चुनाव का तो इस नाते से आज इस कारकम में हमारे अधिकांश कारकरता शामिल हुए हैं क्योंकि कोविड के कारण से बड़ी संख्या में सभाएं इसके अनुमती नहीं है लेकिन छोटी सभाएं करके सभी जगा सतर जगा पर ये कारकम किये गये हैं आज इस सिर्गणाश करने के साथ ही हमने अवाहन किया है कि सब जितने भी नागरेख हैं उत्राखंड के इनको भारती जिनता पाइटी के फेवर में उनकी लिए वोट ड करके लक्षित जो हमारे परिवार हैं गरीव किसान हैं गरीव हमारा मंजदूर है हमारा चोटा पारी है चोटा उद्योग पती है खासकर के स्टार्ट अपस हैं इनके लिए बहुसी रोजनाय बनाई गई हैं और इंफा सक्चर इस पर भी पूरा ध्यान दिया गया है पची जो 22-22 का बजट है 25,000 किलोमेटर सटके मनाई जाएंगी रोपवे के लिए भी 80 किलोमेटर रोपवे जिसमें अधिकतर रोपवे पारीक शेतर खासकर करके उतराखन और हमाचल उसी के लिए दिया गया है और इसके बाद किसानों के लिए उसमें बहुत योजनाय बनाई ग गया जाता है उसको कहते है इसकी जैनकरी उनको न थी कि योजना बनाना समाज के लिए अच्छे काम आगे बढ़ाना किसकी चीज़ पर आगे कर सकते हैं यह उनको जो के एक रिमोट कंट्रोल से वो चलते थे और रिमोट कंट्रोल पर चलने माला व्यक्ति रिजल्ट नहीं दे सकता आज नेंदर मोधी पढ़ान मंत्य जी पिछले